हेलो मेरे प्यारे साथियों, नमस्कार। एक और न्यू वीडियो में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, एक मैंने वोटिंग करवाया था कि अगर आपको ivermectin जो hitek injection है उसके बारे में अगर जानकारी चाहिए तो आप मेरे को कमेंट कीजिए या वोटिंग कीजिए। तो बहुत से लोगों ने कमेंट किया कि इसके बारे में हमें जानकारी चाहिए। तो स्पेशली अपना गोट फार्मिंग से रिलेटेड चैनल है तो मैं गोट फार्मिंग की ही इन्फॉर्मेशन दूंगा कि बकरियों में ये इंजेक्शन है वो किन किन कारणों में लगता है, क्या क्या इसकी सावधानियाँ हैं, किस बकरी को कितना लगा सकते हैं, कितने महीने के जानवरों को लगता है, पूरी कंप्लीट जानकारी दूंगा पॉइंट बाय पॉइंट। तो वीडियो के एंड तक साथियों बने रहिएगा, एक भी पॉइंट को आप मिस मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप कोई भी पॉइंट मिस करेंगे तो आपको नुकसान भी हो सकता है, इसलिए वीडियो के एंड तक रहिएगा। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों ये इंजेक्शन है वो लगता किस जानवरों को है, किस वजह से लगाया जाता है। तो इसके दो यूज है, पहले तो इंटरनल और एक्सटर्नल, मतलब बाहरी और आंतरिक परजीवियों को मारने का ये काम करता है। ठीक है, जिन पशुओं के जू, चिचड़, पिस्सू, बाल झड़ना, स्किन प्रॉब्लम या कुछ भेड़ बकरियों के आंख से, नाक से पानी, आंखों के अंदर कुछ के कीड़े हो जाते हैं, पानी बहता है, तो उस कंडीशन के अंदर आप ये इंजेक्शन है अपने जानवरों को लगा दे लगा सकते हैं। ठीक है, दूसरा, कुछ जानवरों को भूख नहीं लगती तो भूख में भी ये इंजेक्शन लगाया जाता है। कुछ चिकित्सक होते हैं जो इसमें भूख के लिए भी इसको लगा देते हैं, क्योंकि अगर आपके जानवर को एक्सटर्नल और इंटरनल कुछ परजीवी है, पैरासाइटिस हैं, तो उस वजह से भी जानवर को भूख नहीं लगती है। जू चिचड़ी की वजह भी जानवर को भूख नहीं लगती है, स्ट्रेस में रहता है, तो वजह ये, इस वजह से ये इंजेक्शन लगता है। दूसरी बात, ये कितने एम एल लगाना है, तो इसकी जो डोज है वो एक एम एल पर पचास के जी के ऊपर लगता है। मतलब अगर आपका जानवर फोर्टी के जी का है तब भी आप इसको एक एम एल एक एम एल लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि मेरे पास बकरी थर्टी फाइव के जी की समथिंग ऊपर थी तो उसको मैंने एक एम एल लगाया था, मेरे को कोई प्रॉब्लम देखने को साथियों नहीं मिली है। दूसरा, आप अपने पशु, अगर आप जानकार हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप जानकार नहीं हैं साथियों तो अपने पशु चिकित्सक की देख रेख में इस इंजेक्शन का यूज लेना है। अब नेक्स्ट टॉपिक पे बात करेंगे कि छोटे जानवरों को लगा सकते हैं या नहीं। तो जो बिल्कुल दूध पीता बच्चा है उसको ये इंजेक्शन नहीं लगाना है। दूसरी बात, आप चार महीने तक के बच्चे को ये इंजेक्शन नहीं लगाना, चार से पाँच महीने का भी हो तो उसको मत लगाइए। चार महीने का तो आप लगा के चलिए, अगर ज़्यादा है तो आप दूध पीते बच्चे को इस इंजेक्शन को बिल्कुल भी नहीं लगाना है साथियों, इससे आपके बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि इसकी डोज आप देख रहे हैं कि एक एम एल पर पचास के जी बॉडी वेट पे ये लग रहा है। तो इसमें छोटे दूध पीते जो बच्चे होते हैं उनको नींद लगाना है जो नवजात होते हैं। दूसरी, अगर अपने नेक्स्ट पॉइंट पे बात करें कि प्रेगनेंसी सेफ है या नहीं? तो दोस्तों ये वैसे तो प्रेगनेंसी सेफ है, फिर भी आपको अपने पशु चिकित्सक की देखरेख में लगाना है। प्रेगनेंसी सेफ है, जैसे कि आपके अगर आपकी गोट को 20-25 दिन हुए हैं क्रॉसिंग को, तब ये इंजेक्शन ना लगाएं साथियों। एक से डेढ़ महीने के अंदर अंदर वाली गोट को ना लगाएं तो बहुत बढ़िया रहेगा मेरे ख्याल से। इसके ऊपर वाली को लगा सकते हैं। और एंडिंग टाइम में है, मतलब बच्चा देने ही वाली है, तो उस कंडीशन में भी इस इंजेक्शन को ना लगाएं, ठीक है। ये कुछ सावधानी है। दूसरी बात अगर आ, करें कि इस इंजेक्शन को और कि जैसे कि दूध की, हाँ कुछ अगर आप किसी अपने जो आपकी बकरी दूध दे रही है और दूध वाले जानवर को ये इंजेक्शन लगाया जा रहा है, तो इसका विड्रॉल पीरियड है वो मीट का 28 डेज, मतलब 28 दिन तक आप उसका मीट कंज्यूम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जो इसके अंदर ivermectin जो साल्ट होता है उसकी वजह से कुछ लोगों को प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। दूसरा बात, अगर आ, कोई जानवर है जिसको आपने लगाया तो सात दिन का इसका मिल्क का विड्रॉल पीरियड है, तो आप उसका सात दिन तक आप मिल्क यूज़ नहीं करी मत कीजिए, क्योंकि ivermectin साल्ट मैं आपको बताया है कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम हो जाती है, हर बंदे को नहीं होती है पर कुछ लोगों को हो जाती है। दूसरी चीज़, इसको आप 30 डिग्री टेम्परेचर के अंदर ही रखना है, फ्रिज में नहीं रखना है साथियों। इस इंजेक्शन पर बिल्कुल बताया हुआ है, ओनली ये ह्यूमन यूज के लिए नहीं है, ओनली पशुओं के लिए, मतलब वेट यूज के लिए। अगर कोई जाना बंदा बोल रहा हो कि आदमी के लगाना है तो आदमी के नहीं लगेगा ये, human use, not for human use. इसके ऊपर जो सारी की सारी चीज़ें लिखी हुई है साथियों, वो आपको पढ़नी है केयरफुली, उसके बाद आप इंजेक्शन लगाना। दूसरी बात, ये लगेगा कहाँ, ठीक है, ये जो इंजेक्शन है वो चमड़ी के अंदर लगेगा दोस्तों, मतलब सब कट इंट्रामस्कुलर, मतलब मांस में नहीं लगाना है साथियों। इस इंजेक्शन को अगर आपको लगाना आता है तो बहुत बढ़िया बात है, सावधानी पूर्वक लगा दीजिए। अगर नहीं लगाना आता तो मैं इंजेक्शन लगाना भी चमड़ी में कैसे लगाते हैं मैं समझा दूंगा बहुत ही बारीकी से, और कौन सी सुई काम में लेनी है, मतलब सिरिंज, उसका भी मैं बता दूंगा, ठीक है। तो ये इंजेक्शन चमड़ी के अंदर ही लगेगा साथियों, इसको मांस में आप नहीं लगाना है और ना ही नाड़ में लगेगा। कुछ लोग नाड़ी में भी लगा देते हैं, नाड़ में भी ये नहीं लगेगा। अगर आपको नॉलेज है तभी आप इस इंजेक्शन को लगाना है। दूसरा, ये प्राइस की बात करें तो ये एक एम एल का फ़िलहाल जस्ट प्राइस चल रहा है चालीस रुपये। तो चालीस रुपये के अंदर आपको एक एम एल मिल जाएगा, पचास के जी बॉडी वेट पे लगाना है साथियों, ठीक है। और चमड़ी के अंदर लगेगा, मांस में नहीं लगाना है। सावधानी इन चीज़ों की रखनी है। और कुछ भी सवाल हो तो आप मेरे को कमेंट कर दीजिए, तो मैं कमेंट का आपका रिप्लाई करूंगा। दूसरी बात, अगर आपको इसके बारे में नॉलेज नहीं है तो आप पशु चिकित्सक की देखरेख में इस इंजेक्शन को लगाना है। आप लोगों के कमेंट आ रहे थे तो इस वजह से मैंने ये वीडियो बनाई है साथियों।
और वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। धन्यवाद।